Hello and welcome to Zahra's Kitchen. आज एक बार फिर से आप सबका स्वागत है ज़ारा के किचन में एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि आज हम लोग क्या बनाने जा रहे हैं, आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार fish biryani. चलिए अब हम देखते हैं fish biryani बनाने के लिए हमें कौन कौन सी सामग्री की ज़रूरत पड़ती है, चलिए देखते हैं। अच्छा, fish biryani बनाने के लिए ये मैंने लिए tilapia fish fillets लिए। आप हड्डी वाला भी ले सकते हैं, कोई भी fish आप ले सकते हैं, चाहे कोड हो कोली हो, आपको जो मर्जी अच्छी लगती है। तो मैंने तीन fish लिए, मैंने ऐसे के पीसेस काट लिए। फिर इसको मैरिनेट करने के लिए मैंने लिए दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक से डेढ़ चम्मच नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। एक नींबू लिया है मैंने, और थोड़ा सा मैंने शान का फ्राइड fish मसाला लूँगी, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप मत फिक्र करें, इसको आप स्किप कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। चलिए अब सबसे पहले आज हम मैरिनेट करते हैं fish को। अच्छा, आज मैं सब कुछ मैं आपको स्टेजेस में बताऊंगी। तो ये fish सबसे पहले हम लोग मैरिनेट कर लेते हैं। उसके लिए मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से, लेकिन बहुत ज़्यादा मत डालेगा क्योंकि मसाले में भी जाएगा हमारा नमक। तो ये जाएगा थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, और ये मैं डालूंगी थोड़ा सा शान का फ्राइड fish मसाला। ये आपके पास ऊपर ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो आप डालो, नहीं डालना मत डालो। और इसको हमने मिक्स करना है हमारे नींबू के साथ। अच्छा, इसको हमने मिक्स अच्छी तरह से कर लेना है fish को। आप ऐसे भी कर सकते हो, चाहे आप नमक मिर्च और मसाला आप अलग से मिक्स करके फिर ऊपर ब्रश के साथ कर सकते हो, ये आपकी मर्जी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, ये अब हमने मिक्स करके हमने थोड़ी देर के लिए एक साइड पे हम लोग रख लेंगे, ठीक है। ओके, हमारा मसाला बनाने के लिए ये मैंने लिए छोटी कटोरी, मतलब छः से सात टेबलस्पून तेल का, आधी कटोरी फ्राइड अनियंस है ये, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच अदरक का पेस्ट है। ये मैंने दो छोटे आलू काट के ऐसे रखे हैं मैंने वॉश करके।
मैंने यहाँ लिया है एक चम्मच नमक, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर। नमक और मिर्च आप एडजस्ट कर सकते हो, जैसे जितना आपको अपने आपके टेस्ट के हिसाब से आपको करना है वो आपकी मर्जी है। ये तीन टमाटर मैंने पहले से ही पीस के बड़े वाले मैंने रख दिए। यहाँ मैंने लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, ये मैंने लिए दो टेबलस्पून टमाटो पेस्ट, दो बड़े टीस्पून मैंने लिए टेबलस्पून मैंने लिए दही का, ये तीन से चार मैंने हरी मिर्च लिए पीस के रखे, लेकिन ये भी आप एडजस्ट कर सकते हो, आप जितना तीखा खाते हो उतना डालो, नहीं खाते कम डाल दो। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाला है और यहाँ हरी मिर्च दो मैंने लिए स्लिट करके डेकोरेशन के लिए। और चावल बनाने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ हमें क्या क्या चाहिए। अच्छा, चावल बनाने के लिए ये मैंने लिए तीन कप बड़े वाले चावल, ये बासमती राइस है। फिर मैंने गरम मसाले लिए थोड़े से साबुत, जो मैंने दो चम्मच जीरा फूल लिया है, तज दो तीन पीस लिए हैं, चार पांच ग्रीन इलायची लिए हैं और ये एनिसीड मैंने लिए है, स्टार जो कहते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम केसर यूज़ करेंगे, हमें चाहिए थोड़ा सा फूड कलरिंग ऑरेंज कलर का, और थोड़ा सा केवड़ा वाटर चाहिए हमें, इसके साथ बहुत अच्छी खुशबू आती है हमारी biryani में। अच्छा, सबसे पहले हमने करना है आलू को फ्राई। आज आलू फ्राई करके फिर हम लोग fish को फ्राई करेंगे। तो चले, मैंने ये तेल लिया है कढ़ाई में, मैं इसे फुल आंच पे पहले रख लूंगी गर्म होने के लिए, और फिर मीडियम आंच पे हमने आलू तल लेने हैं। तो चले हम लोग आलू पहले सबसे पहले तल लेते हैं। ये तेल गर्म हो गया है तो मैं आलू इसमें डाल देती हूँ, और मीडियम आंच पे जब तक हमारे आलू फ्राई ना हो जाए तब तक हमने पका लेना है। चले अब हम लोग आलू फ्राई करके फिर मिलते हैं। अच्छा, ये अब हमारे आलू ऑलमोस्ट रेडी हो गए, आप देख सकते हो। तो इसको हम निकाल लेते हैं। अच्छा, अब हमने आलू तल लिए, अब हमारा नेक्स्ट स्टेज है हमने fish को फ्राई करना है। हमने शैलो फ्राई करना है। ये इसमें मैंने थोड़ा सा तेल ले लिया है। तो अभी हम ये आंच को गर्म कर लेंगे, पहले फास्ट पे रखेंगे ताकि अच्छी तरह से तेल गर्म हो जाए, और फिर मीडियम आंच पे हमने fish तलनी है, लेकिन एकदम तेल गर्म होना चाहिए क्योंकि fish फौरन पक जाती है।
अच्छा, ये अब हमारा तेल हो गया गरम। अब मैंने ये हमारी fish इसमें डाल देनी है, लेकिन थोड़ा मीडियम आंच पे कर देना है मैंने, ठीक है। तो इस तरह से हमने हमारी fish डाल देनी है एक एक करके अंदर। ये ऐसे हमने सारी fish तल लेनी है। तीन चार मिनट हमने वेट करनी है, क्योंकि ये तिलापिया तो थोड़ी क्रिस्प हो जाए फिर ही हमने टर्न करनी है, वरना तिलापिया बहुत जल्दी टूट जाती है। तो अब लोग हम थोड़ी देर ऐसे वेट करेंगे, फिर चार पाँच मिनट के बाद या तीन चार मिनट आपकी fish पे डिपेंड होता है, एक साइड से थोड़ी पक जाए, ब्राउन हो जाए, फिर आप आहिस्ता से टर्न कर लो। तो हम सारी fish मैं आपको दिखाऊंगी कैसे कब टर्न करना है। अभी तीन चार मिनट के बाद मिलते हैं हम लोग। अच्छा, ये देखिए, ये हो गया हमारा fish फ्राई हो गई है, रेडी हो गई है। अभी हमने ये एक साइड पे रख देना है। और ये हमारे आलू भी हो गए तैयार तले हुए, ये दोनों ही हम एक साइड पे रख देंगे। और सबसे पहले अब हम बनाएंगे fish का मसाला। चलिए हम मसाला बनाते हैं। अच्छा, अब हम बनाने जा रहे हैं हमारा biryani का मसाला, fish का मसाला। तो ये है, मैंने एक फ्राइंग पैन लिया है बड़ा वाला, इसको मैं फास्ट आग पे थोड़ा गरम कर लेती हूँ, फिर इसमें हम डालेंगे हमारा तेल। अच्छा, ये अब हमारी फ्राइंग पैन हो गई है गरम, इसमें मैंने डालना है हमारा तेल। और अब ये स्टेज पे मैं एक और बात आपने आपको बताने जा रही हूँ। ये जो हमने जिस तेल में हमने fish फ्राई किया था उसमें से मैंने थोड़ा सा लिया है, ठीक है। तो ये हम इसमें मिक्स करेंगे ताकि वो जो fish के जो फ्लेवर हमने तले थे वो ये मसाले में भी जाए। तो आप थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो ताकि फ्लेवर अच्छा सा आए। अगर आपको तेल कम लगे आप उसमें से निकाले, आप ऐड कर लेना, ठीक है। और इसमें हम डालेंगे हमारे फ्राइड अनियंस और इसको थोड़ा सा ही हमने भूनना है। अच्छा, ये अब हमारे प्याज गर्म हो गए। याद रखना कि फ्राइड है तो हमने ज़्यादा नहीं करना वरना कड़वा हो जाएगा। इसमें हम डालेंगे हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको थोड़ा हम मिक्स कर देंगे। ये स्टेज पे थोड़ा स्लो कर देना वरना जल जाएगी आपकी प्याज वगैरह सारा कुछ। और फिर इसमें हमने डालना है हमारा टमाटर पिसा हुआ।
और हमारा पेस्ट, टमाटो पेस्ट डालना है कलर के लिए, अच्छा सा रेड कलर हो जाए हमारा। और इसमें हमने डालने हैं हमारे ये सारे नमक मिर्च के मसाले सारे, हमारा हल्दी, इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। अभी मैं इसको मीडियम आंच पे रखूंगी ताकि थोड़ा मसाला भूनने लग जाए थोड़ा सा। आई क्या मज़ेदार खुशबू आ रही है। इसमें हम डालेंगे हमारा दही, क्योंकि biryani में थोड़ा तो दही चाहिए ही चाहिए होता है। अच्छा, अब मैं इसकी आंच को थोड़ा सा स्लो करके इसको पकने दूंगी। अब आप पाँच से सात मिनट तक हमने इसको पकाते रहना है। तो मिलते हैं पाँच सात मिनट के बाद। लेकिन मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी हरी मिर्च, आपको जितनी चाहिए आप उतनी डाल सकते हो, जितना आपको तीखा चाहिए। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, आप ये ज़रूर बनाएगा, आपको बहुत ही मज़ा आएगा। इसमें थोड़ी सी और मैं डालूंगी क्योंकि हम लोग थोड़ा तीखा खाते हैं, हमें मज़ा आती है, तो मैं इसमें थोड़ी सी और ऐड करके थोड़ा तीखा बना लूँगी क्योंकि biryani तो थोड़ी तीखी अच्छी लगती है। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा, अगर आप बहुत तीखा नहीं खाते तो आप बेशक थोड़ी कम डाल दें, इसमें कोई भी मसला नहीं है। अच्छा, मैं इसको रहने दूंगी अब पाँच से सात मिनट, और ये जब तक ये तेल साइड में से ना निकलने थोड़ा लग जाए तब तक हमारा मसाला पकेगा नहीं। तो थोड़ी देर के लिए हम लोग पाँच सात मिनट के बाद वापस मिलते हैं, देखते हैं हमारा मसाला किस तरह पकता है।
अच्छा, ये देखिए कितना अच्छा कलर हो गया है। इधर से आप देख सकते हो तेल निकल रहा है अभी, ठीक है। अभी इसको हम लोग ऑफ करेंगे, उससे पहले मैं आपको एक और बात बताती हूँ। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा केसर मसाले में। मुझे पता है बहुत लोग सोचते होंगे कि ये केसर मसाले में, आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि biryani में जब आप मसाले में केसर डालो उसकी खुशबू कितनी प्यारी आती है और वो biryani का टेस्ट कितना अच्छा बनता है। और ये जब लास्ट मिनट पे जब गरम गरम आप ऑफ करने वाले हो, उसे दो तीन मिनट पहले आप डाल दो और थोड़ा सा उसमें बॉईल होने दो और फिर आप देखो कि biryani का टेस्ट और उसका फ्लेवर कितना अच्छा आता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखना। और अब मैं ये मसाला कर लूँगी ऑफ। ये हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है fish के लिए। और अब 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 हम लोग करेंगे हमारा नेक्स्ट स्टेप, वो है चावल बनाना। चलिए अब हम चावल बनाते हैं। ओके, ये मैंने ले लिया है पानी ये पतीले में। अब हम ऑन कर लेंगे। ये मैंने बॉइलिंग वाटर लिया है। हमने तीन मग राइस लिए थे तो मैंने फाइव मग्स पानी लिया है। मैंने एक मग कम लिया है डबल से, ताकि हमारे राइस बहुत सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये हमने बॉइलिंग वाटर लिया है, इसमें हम डालेंगे हमारे सारे मसाले, ड्राई मसाले इसके अंदर। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच जितना केवड़ा वाटर और थोड़ा सा हमने इसमें डालना है केसर। और फिर ये ऑलरेडी आप देख सकते हो कि बॉईल होना स्टार्ट हो गया है, तो हम इसमें हमारे चावल डाल देंगे और नब्बे परसेंट कुक होए तब तक हमने कुक करना है, नब्बे परसेंट तक। तो चलिए इसे कुक होने देते हैं नब्बे परसेंट तक और फिर हम लोग मिलते हैं थोड़ी देर बाद। अच्छा, ये आप देख सकते हो नब्बे परसेंट हमारे चावल पक गए और पानी भी सूख गया है। और अब मैं इसको ऑफ कर दूंगी अभी, और इसका आधा मैं राइस एक बकुली में निकालूंगी, ठीक है, क्योंकि हमने biryani अभी लेयर करनी है। चलिए मैं आधी निकालती हूँ चावल इसमें बोल में। अच्छा, मैंने अब ये fish जो हमारी तली हुई है मैंने ये लेयर कर देनी है इसमें इवनली, इसमें हम लोग ये लेयर कर देंगे, ठीक है।
ये थोड़ा सा इसका सॉस है, इसमें डाल सकते हैं। और ये आलू भी हमने स्प्रेड कर देने हैं। अच्छा, ये है अब हमारा जो मसाला हमने पहले से बनाया था वो हमने इसके ऊपर डाल देना है। हमने पूरा नहीं डालना, टू थर्ड्स डालना है। मैं आपको बताऊंगी फिर हमने दूसरा कैसे डालना है, क्योंकि fish भी पकी है, आलू भी पके हैं, तो इस मसाले में हमने पकाना नहीं है। जो हम लोग दस मिनट स्टीम पे डालेंगे उसमें पूरा मिक्स हो जाएगा। ओके, ये हो गया हमारा टू थर्ड मसाला पूरा अच्छी तरह से ये फैला देना है इसमें। और फिर इसमें हमने डालने थोड़े और चावल हमारे, अच्छी तरह से इस तरह से लेयर कर लेना है हमने। एक और पतला लेयर करना है हमने। फिर ये जो बाकी का मैंने मसाला रखा हुआ है वो भी मैं इसमें डाल दूंगी। ये देखें, ये अब हमने फैला देना है थोड़ा सा, ठीक है। और बाकी के सारे चावल हमने इसमें डाल देना है इस तरह से। और फिर इसको हमने करना है थोड़ा डेकोरेट। और अब मैं क्या करूँगी कि हमारा ऑरेंज कलर जो था, मैंने आधी चम्मच जितना लिया है, ये इसमें मैं एक चम्मच पानी का डाल के एक से डेढ़ चम्मच तो थोड़ा मिक्स कर लूँगी। मैं अभी मिक्स करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देख सकते हो, ये अब हमारा ऑरेंज कलर हो गया है और इसको मैंने डाल देना है हमारे biryani के ऊपर। इतनी मज़े की खुशबू आ रही है, आप सोच भी नहीं सकते।
ये देखिए, ये हो गया हमारा कलर। और अब हम डालेंगे इसमें, मैंने थोड़ी सी ये फ्राइड ऑनियंस लिए और ऊपर गार्निश के लिए आप कर सकते हो, अगर आपको चाहिए, नहीं करना है तो मत करें, ये आपकी मर्जी, आपको अगर अच्छी लगती है। लेकिन इसमें क्या biryani की फील आती है। ये देखें, ये हो गया ये। और अब हम लोग थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे, ठीक है, और डालेंगे हमारी हरी मिर्च इस तरह से। और अब हमने इसको ढक के सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए हमने एकदम धीमी आंच पे रहने देना है, सिर्फ पंद्रह मिनट तक, ताकि हमारे जो नब्बे परसेंट चावल है वो कुक हो जाए और मसाला अंदर अच्छी तरह से उसकी सारे खुशबू चावल में चले जाए। तो चलिए इसको ढक देते हैं और पंद्रह मिनट के बाद मिलते हैं। अच्छा, अभी पंद्रह मिनट हो गए हमारे biryani को दम पे हमने रखा है। अब मैं कुकर ऑफ कर लूँगी और अब हम देखते हैं। हाय, क्या मज़े की खुशबू आ रही है। ये आप देख सकते हो हमारी biryani कितनी अच्छी लग रही है। और अब हम इसको निकालेंगे एक सर्विंग डिश में। चलिए अब निकालते हैं इसको सर्विंग डिश में। ये देखिए हमारी biryani, ये आप देख सकते हो हमारी fish, हमारे आलू। अब ये देखिए, ये हो गई हमारी fish biryani तैयार। इतने मज़े की खुशबू आ रही है। आप भी बनाएं और आप ज़रूर सबको खिलाएगा। और इसको मैं सर्व करूंगी हमारे रायता के साथ, ठीक है। ये जो रायते की वीडियो है मैं इसके बाद में अपलोड करूंगी biryani के बाद, तो आप ज़रूर देखना कि हमारा रायता भी बहुत सिंपल है, पाँच मिनट में बन जाता है, जो मैं अगले वीडियो में बताऊंगी। तो आप सब भी खाएं ये fish biryani और हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको हमारी fish की biryani कैसी लगी। चलिए मिलते हैं हम लोग अगली बार एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, नमस्ते, सत श्री अकाल, टेक केयर।